नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। आइए जानते हैं कौन होंगे बीसीसीआई के अगले अध्यक्ष। भारत के पूर्व ऑलराउंडर Roger Binny भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बन सकते हैं। वर्तमान में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष saurav ganguly हैं। आपको बता दें कि saurav ganguly का कार्यकाल अक्टूबर 2022 में समाप्त हो रहा है। Roger Binny वर्ष 1983 में क्रिकेट विश्व कप जीतने वाली भारतीय टीम का हिस्सा थे। वे 1983 विश्व कप में भारत के 8 मैचों में 18 विकेट लेकर सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी बने थे। Roger Binny वर्तमान में कर्नाटक राज्य क्रिकेट संघ यानी KSCA में पदाधिकारी के रूप में कार्यरत हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की स्थापना तमिलनाडु सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के तहत दिसंबर 1928 में की गई थी। यह भारत में घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता कराने के लिए जिम्मेदार है। इसका मुख्यालय वानखेड़े स्टेडियम, जो कि मुंबई में है, वहां स्थित है। इसके अध्यक्ष saurav ganguly और उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला हैं, जबकि इसके वर्तमान सचिव jai shah हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 18 अक्टूबर 2022 को बीसीसीआई के अध्यक्ष पद के चुनाव होने वाले हैं, जिसमें Roger Binny को बीसीसीआई का अध्यक्ष चुना जा सकता है।